वर्सेस प्ली के बीच होने वाले आज के दूसरे ईसीएस सीजन मैच के बारे में नई टीम में नए प्लेयर्स से एनालिसिस जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितने और बॉलिंग करके देने वाला है, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन रिस्की प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जो कि आपको इस मैच में जीएल से लेकर के स्मॉल लीग तक का अच्छा खासा पैसा कमाने में मदद करके दे पाएंगे। कौन सी टीम ये मैच जीत सकती है, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज़ का ध्यान देना है, ये मैं आपको वीडियो में एक टीम बना के दूंगा। ये हमारे एनालिसिस बेस के 11 प्लेयर्स की टीम होगी। मान लो कि हमारे वीडियो की टीम में कोई प्लेयर ना खेल रहा हो या फिर लाइनअप आने का तो मुझे कोई भी चेंज करना होगा, तो जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड करीब सब्सक्राइबर यानी कि लोग पहले से फ्री में ज्वाइन है। आप भी ज्वाइन हो जाना। आगे आने वाले मैचेस जैसे आईपीएल मैच हो गया या फिर 10 ओवर वाले लेवल के मैचेस हो गए, जो भी मैच मैं कवर कर रहा हूँ उसकी फाइनल टीम आपको यहीं पे भेज दूंगा। मान लो कि किसी मैच की मैं यूट्यूब पे वीडियो नहीं भी बना पाऊंगा, उस मैच में भी अगर मुझसे अपने पैसे लगाने होंगे तो उसकी भी फाइनल टीम आपको यहीं पे भेज दूंगा, जहां पे सेवेंटी थाउजेंड करीब सब्सक्राइबर लोग पहले से फ्री में ज्वाइन है। आप हमारी जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसी वीडियो के टाइटल का क्लिक करोगे सीधे सीधे डिस्क्रिप्शन में पहुंचोगे, सबसे ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा। ना मिले तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको लिंक मिल जाएगा। जैसे ही आप इस ब्लू लिंक के ऊपर टच करोगे या फिर क्लिक करोगे आप सीधे, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, देखो पुलाव की टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, लेकिन इस सीज़न का जो पहला मैच है ना जो कि ग्यारह बजे शुरू हो रहा है, वहाँ पर देखा गया कि पुलाव के कोई भी बड़े प्लेयर्स को खिलाया नहीं जा रहा है, जिनमें आपको बहुत सारे नाम देखने को मिलेंगे, जैसे कि यहाँ से सुलेमान अली हो गया, इसको भी नहीं खिलाया जा रहा है। उसके बाद यहाँ से सद्दाम हुसैन हो गया, इसको भी नहीं खिलाया जा रहा है। तो बहुत सारे बड़े प्लेयर्स हैं जिनको प्लेइंग इलेवन में खिलाया ही नहीं जा रहा है। तो अब कहीं ना कहीं ये पुलाव की टीम भी इस सीज़न की अब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीमों में से एक नहीं बची है, क्योंकि बॉलिंग ऑप्शन में भी एक दो बड़े प्लेयर्स जैसे कि पी आचार्य को नहीं खिलाया जा रहा है। तो ये सारे रीज़न है कि पुलाव की टीम या बराबरी की टीम बन चुकी है सामने वाली टीम के हिसाब से। और मुझे लगता है कि ये मैच जो है अगर पुलाव की टीम की ओर से एक दो प्लेयर्स जैसे कि एफ रहमान हो गया, एक दो प्लेयर्स जो कि अगर अच्छा कर गए तो पुलाव की टीम मैच जीत जाएगी, वरना फिर प्ले की टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि पुलाव का कोई भी बड़ा प्लेयर इस समय प्लेइंग इलेवन में खेल नहीं रहा है। सबसे पहले ये जो मैच होने वाला है ये आपको सोफिया क्रिकेट ग्राउंड के स्टेडियम को देखने को मिलने वाला है, जहाँ का एवरेज स्कोर आपको 113 रन करीब का आखिरी के पाँच मैचेस में, यानी कि कहीं ना कहीं यहाँ पे हमेशा ही हाई स्कोरिंग गेम होते हैं। बल्लेबाजों के ऊपर आपको फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करना है। आखिरी के मैचेस में यहाँ पे काफ़ी अच्छे रन बने हुए हैं। सबसे पहले एफ रहमान जो कि बल्लेबाजी में भी ऐसा ओपनर शो किया जा रहा है एशियन के ऑफिशियल बल्लेबाजी क्रम के ऊपर। आज के पहले 10 ओवर का जो मैच चल रहा है ना प्लॉ, प्ली, प्लॉ मैच की टीम का, वहाँ पे पहले हम उसका स्कोर का देखेंगे, उसके बाद ही सेकंड तीन दिन में इसकी टीम की ओर से किस किस प्लेयर को हम ले सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। बाकी अभी फिलहाल कर मैं आपको यही कहूँगा कि वो वाला मैच लाइव देखेंगे और लाइव देखने पे मालूम चल, चल जाएगा कि इस सीज़न में किस प्लेयर को ज़्यादा मतलब कि ज़्यादा महत्व दिया जा रहा है और कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको बहुत ज़्यादा कम मौका मिलने वाला है। सबसे पहले एफ रहमान जो है मेनली बॉलर है, लेकिन बल्लेबाजी में भी मुझे लग रहा है कि ऐसा ओपनर आएगा, प्लस आपको बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करेगा। ऐसा क्या भी इसी भी आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहेगा क्योंकि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज़ करके देने वाला है, कहीं ना कहीं से आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दे सकता है। पी एच आर्या को अगर प्लेइंग इलेवन में खिलाया जाएगा तो बिना कुछ भी सोचे लेकर के चलना है। अगर ये खेलेगा तो मेनली बॉलर है, बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करेगा, लेकिन आखिरी मैच में इसको प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया है। उसके बाद यहाँ से एम अरहम को लेकर के चलने वाला हूँ, जो कि बल्लेबाजी में नौवें नंबर करीब आएगा, मेनली बॉलर है, बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करेगा। आखिरी के जो इसने चार मैचेस खेल रखे हैं दस ओवर के लेवल को, वहाँ पे इसको बॉलिंग से चार विकेट भी मिला हुआ है, तो मैं एक बार फिर से इसको लेकर के चलने वाला हूँ। इसके अलावा कोई भी बॉलिंग ऑप्शन है, कोई बहुत बड़े लेवल का बॉलर खेल नहीं रहा है। अगर आप यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन एक अच्छा प्लेयर है जिसका नाम आप देख रहे होगे यहाँ से एस यसीर हो गया। एस यसीर अगर प्लेइंग इलेवन में आज के पहले मैच में खिलाया गया है, तो एक चीज़ याद रखना कि प्लाव की टीम से पहले मैच जो भी मेन बॉलर रहेगा ना उसको मैं लेकर के चलूँगा। मान लो कि कोई ऐसा बॉलर निकल निकल करके आए जो कि दो ओवर बॉलिंग पूरा भी कर दे, वहाँ पे दो विकेट के करीब भी लेकर के दे दे, तो मैं अभी एस यसीर को लेकर के चल रहा हूँ। बाकी ये चीज़ में चेंज होगा कि दो बल्लेबाज मेरे ज़रूरी कन्फर्म है कि मैं ये दोनों को लेकर के चलूँगा। तीसरे में एस यसीर को लेकर के चल रहा हूँ। मान लो कि आज के पहले तीन मैच से कोई बॉलर ऐसा रहा जो कि दो ओवर बॉलिंग पूरा करे, वहाँ पे काफ़ी अच्छी बॉलिंग भी करे और भले ही उसको विकेट मिले या ना मिले, लेकिन अगर बॉलिंग से दो ओवर पूरा कर गया ना तो मैं वही तीसरा प्लेयर के तौर पर लेकर के चलने वाला हूँ। ये चीज़ को आपको ध्यान दे करके चलना है। और रनिंग ऑप्शन आपके लिए सबसे नंबर वन चॉइस रहेगा जिसका नाम है ए थॉमस। उसके बाद यहाँ से जैद अबिदी भी एक अच्छा प्लेयर है, ए हरि कुमार भी काफ़ी अच्छा प्लेयर है, उसके अलावा ए मिश्रा भी काफ़ी अच्छा है, एम उजैर भी काफ़ी अच्छा है। एम उजैर एक ऐसा प्लेयर है जो कि बल्लेबाजी में भी पाँचवें नंबर पर आ जाएगा, प्लस आपको बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करेगा। मेनली जो है प्लॉ की टीम का एक बड़े लेवल का प्लेयर है जो कि मेनली जो है बॉलर है, बल्लेबाजी में काफ़ी नीचे आएगा, मैं लेकिन मैं इसको लेकर के चलूँगा ज़रूर। ऐसा बॉलर आपके लिए काफ़ी अच्छा काम करके ज़रूर दे सकता है, आपको लेकर के ज़रूर चलना है। उसके अलावा अली हुसैन का भी रिकॉर्ड अच्छा, लेकिन आज के पहले मैच में इसको भी प्लेइंग इलेवन में नहीं खिलाया गया। अगर अली हुसैन को भी खिलाया जाएगा तो ये इसको भी मैं लेकर के चलूँगा ज़रूर। उसके बाद अभी मैं लेकर के चल रहा हूँ जिसका नाम है यहाँ से ए हरी कुमार को, जो कि बल्लेबाजी में भी फोर पे आएगा, प्लस आपको बॉलिंग से भी एक से दो ओवर करके देगा। कई सारे ऐसे मैचेस जाते हैं जहाँ इसको एक ही ओवर बॉलिंग मिलेगी, लेकिन ज़्यादातर मैचेस में बॉलिंग मिलेगी ही मिलेगी, चाहे वो एक ओवर मिले चाहे दो ओवर, मैं इसको लेकर के चलने वाला हूँ। उसके बाद यहाँ से मैं लेकर के चलूँगा ए थॉमस को, जो कि अगर ये दस मैच खेलेगा ना तो उससे से चार पाँच ऐसे मैचेस भी जाएंगे जहाँ पे ये बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आएगा, और दो तीन ऐसे मैचेस भी जाएंगे जहाँ पे इसका बल्लेबाजी क्रम पाँचवें नंबर पर आएगा, और कई और तीन चार मैचेस ऐसे भी जाएंगे जहाँ पे इसका बल्लेबाजी क्रम आठवें नंबर करीब रहने वाला है। यानी कि कुछ भी कंफर्म नहीं है, कभी ऊपर कभी नीचे, हमेशा ही इसका लगा रहेगा।
और बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करेगा, ऐसा बॉलर मैं इसको ज़्यादा लेकर के चलने की कोशिश करने वाला हूँ। अब इसके अलावा देखो मैंने तीन ऑलराउंडर्स को ले लिया है। अब इसके अलावा मैं आप दो में से किसी एक को लूँगा। पहला नाम है यहाँ से ए मिश्रा का और दूसरा नाम है जैद अबिदी का। पहला तीन मैच जो कि प्लॉ की टीम खेल रही है, अगर वहाँ पे जैद अबिदी को दो ओवर बॉलिंग पूरा मिल जाए, क्योंकि बल्लेबाजी क्रम तो काफ़ी नीचे है, मेनली जो है बॉलिंग से ही आपको परफॉर्मेंस करके दे पाएगा। तो अगर इसको दो ओवर बॉलिंग पूरा मिल जाए तो मेरा जो चौथा ऑलराउंडर रहेगा ना वो यही रहेगा। लेकिन अगर मान लो कि इसको एक ही ओवर बॉलिंग मिले या फिर वो भी ना मिले तो मैं सीधे सीधे इसको ना लेकर के मिश्रा को लेकर के चलूँगा, जो कि बल्लेबाजी में भी अपूर्वा मिश्रा जो कि बल्लेबाजी में भी पाँचवें नंबर पे आ सका और इस समय जो है एक से दो ओवर ये भी आपको बॉलिंग करके देने वाला है। आखिरी सीजन में प्ले की टीम से ज़्यादातर मैचेस में एक एक ओवर ही बॉलिंग कर रहा था, लेकिन इस सीज़न में कुछ भी हो सकता है। मैं अपूर्वा मिश्रा को ऐसा बॉलर और बल्लेबाजी में भी 10-15 रन आराम से बना करके दे सकता लेकर के चलने वाला। बाकी अब मैं एक चेंज करके चल सकता हूँ कि मिश्रा को ना लेकर के जैद अबिदी को लेकर के चलूँ। अगर इसको आज के पहले तीन मैच है जो कि ग्यारह बजे शुरू हो रहा है, वहाँ पे अगर इसको दो ओवर बॉलिंग पूरा करने का मौका मिल जाए। यहाँ से मैं बॉलिंग बल्लेबाजी ऑप्शन है सबसे पहले कहूँगा वी सुरेश बाबू को प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं जा रहा है, पॉल को प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं जा रहा है। जे जी जी का कोई बहुत बड़े लेवल का रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, अगर इसको प्लेइंग इलेवन में खिलाया जाए, बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर शो किया जाए या फिर तीसरे पे भेजा जाए तो आप लेकर के चल सकते हो। बल्लेबाजी क्रम के ऊपर कंफर्म करेगा कि मैं अपना बल्लेबाजी में किसको लेकर के चलूँगा। सुलेमान अली को अगर प्लेइंग इलेवन में खिलाया जाएगा तो बिना कुछ भी सोचे आपको अपने स्मॉल लीग और जीएल सभी टीमों में लेकर के चलना है। अभी मैं एम सोफियात को लेकर के चलने वाला हूँ, जो कि प्लॉ की टीम से इस समय कप्तानी कर रहा है, बल्लेबाजी में भी फोर पे आ रहा है। मेनली जो है बल्लेबाज है, बल्लेबाजी के हिसाब से बल्लेबाजी क्रम थोड़ा सा नीचे है, लेकिन रिकॉर्ड अच्छा है तो मैं लेकर के चलने वाला हूँ। सद्दाम हुसैन को भी पहले मैच से खिलाया नहीं जा रहा है, बाकी अगर खेलेगा तो बिना कुछ भी सोचे लेकर के चलना है। एस पुथन को मैं लेकर के नहीं चलूँगा क्योंकि इसका बल्लेबाजी क्रम भी नौवें नंबर करीब आएगा, बॉलिंग करके देगा नहीं, किसी भी ज़्यादा काम का प्लेयर नहीं है। जे शिवा कुमार का बल्लेबाजी क्रम भी सिक्स नंबर करीब आएगा, बॉलिंग करके ज़्यादा देगा नहीं, तो ये भी ज़्यादा किसी काम का प्लेयर नहीं है। और ए इबन हरून आज के पहले मैच में इसको खिलाया जा रहा है, बल्लेबाजी क्रम तीसरे नंबर पे शो किया जा रहा है। तो रिकॉर्ड भले ही कोई दस ओवर के मैचेस के अंदर इससे पहले कभी खेला नहीं है, लेकिन अगर मौका मिलेगा तो कभी भी आपको अच्छा करके दे सकते हैं। मौका मिलने की देरी है, मौका मिल रहा है तो मैं इसको लेकर के चलने वाला हूँ। बाकी यहाँ से बल्लेबाजी ऑप्शन में कोई भी अच्छा प्लेयर नहीं है। अगर मान लो कि कोई बड़े लेवल का प्लेयर खेल ले, जैसे कि पॉल हो गया या फिर यहाँ से सुलेमान अली हो गया या फिर एस हुसैन हो गया या फिर यहाँ से कोई भी अच्छा प्लेयर जो कि प्लेइंग इलेवन में खेले, मैं उसको लेकर के चल लूँगा। अभी मजबूरी में जे जी जी को लेकर के चलने वाला हूँ। और वहीं अगर मैं अपने विकेट कीपिंग सेक्शन में बात करूँ, एन सुनील को लेकर के चलूँगा क्योंकि ए विष्णु कुमार को आज के पहले मैच में प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया। अगर ये खेल भी रहा होगा ना तो इसका बल्लेबाजी क्रम काफ़ी नीचे रहेगा, लगभग पाँचवें नंबर करीब या फिर सेवन नंबर करीब। यही रीज़न है कि इसको लेकर के नहीं चल रहा हूँ। एन सुनील ने कई ऐसे मैचेस देखे हुए मैंने जहाँ पे ये ऐसा ओपनर भी आया हुआ है, ऐसा विकेट कीपर भी खेला हुआ है, तो ऐसा ओपनर खेलता है, इसी वजह से मैं इसको लेकर के चलने वाला हूँ। कैप में लेकर के चलने वाला आपके लिए तीन अच्छे प्लेयर रहेंगे, जिनमें पहला नाम है ए थॉमस का, जिनमें पहला नाम है ए थॉमस का, दूसरा नाम है एम उजैर का, तीसरा नाम है एफ रहमान का। ये तीनों वो प्लेयर्स है जो कि आपके लिए इस मैच के लिए ऐसा क्या वीसी नंबर वन चॉइस रहेंगे। इसके अलावा अगर एम सोफिया को बॉलिंग भी कराया जाए, दो ओवर पूरा बॉलिंग भी कर जाए, बल्लेबाजी में भी फोर पे आए, तो फिर ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाएगा। लेकिन ज़्यादातर मैचेस में बॉलिंग करके आपको देता नहीं। अभी मैं एफ रहमान को एज अ कैप लेकर के चल रहा हूँ, ए थॉमस को एज अ वीसी लेकर के चल रहा हूँ। बाकी मेरा मन ये है कि मैं एम उजैर को एज अ वीसी बना करके चलूँ, लेकिन ए थॉमस जिस तरीके का प्लेयर है ना, अगर इसको बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर भेजा जाए, बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा मिले, तो आप इसको एज अ कैप भी लेकर के चल सकते हो, क्योंकि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज़ से आपको पूरा पूरा बैकअप दे करके जाने वाला है। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है। मान लो कि हमारे वीडियो की टीम में कोई प्लेयर ना खेल रहा हो या फिर लाइनअप आने का तो मुझे कोई भी चेंज करना होगा, तो जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक जहाँ पे ज्वाइन करने के लिए आपको करना कुछ भी नहीं है। सीधे सीधे हमारे चैनल को पहुंचाओगे, नीचे आपको ज्वाइन का ऑप्शन मिल जाएगा, फ्री में ज्वाइन कर लेना। आगे आने वाले मैचेस जैसे आईपीएल हो गया या फिर दस ओवर वाले लेवल के मैचेस हो गया, जो भी मैच मैं कवर कर रहा हूँ उसकी फाइनल टीम आपको यहीं पे भेज दूंगा। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपके लिए फ्री का लाल बटन, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।